तो दोस्तों आज ये 12 अप्रैल 2022 और आज मैं फिर से लेके आया हूँ आपके लिए elegant floriculture and Agrotech India limited का complete share analysis. दोस्तों मैंने इससे पहले भी जितना भी वीडियो बनाया उन सारी वीडियोस पे मैंने आपको इस कंपनी से दूर रहने के लिए सलाह दिया था, ठीक है। तो आपने नहीं माना, बट अभी आप देख सकते हो इस कंपनी का हालत, ये कंपनी फिर से जितना ही तेज़ी से नीचे गया था उतना ही तेज़ी से नीचे आना शुरू हो चुका है। मैंने आपको जो जो चीज़ें बताया था दोस्तों मैं फिर से इसी वीडियो में बताऊंगा, और आपने जो चीज़ों को ध्यान नहीं दिया था जिसकी वजह से आपको ये इस कंपनी में नुकसान हो रहा है, वो सारी चीज़ें अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए आप बिल्कुल अंत तक देखते रहिए। ये वीडियो दोस्तों आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। इस वीडियो में दोस्तों मैं फिर से आपको इस कंपनी का फंडामेंटल समझाने वाला हूँ बारीकी से हर एक चीज़ को, और चार्ट पैटर्न को एनालाइज करके मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको इस वक्त इस कंपनी पर निवेश करना चाहिए कि नहीं। दोस्तों वीडियो की शुरुआत में हम इस कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट पर भी एक नज़र डालेंगे, और अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे मैंने लिंक दे दिया है, जिससे आप ग्रो जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में फ्री में अपना ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे दिए गए लिंक को यूज़ करके अगर आप ग्रो में अकाउंट ओपन करते हैं तो जैसे ही आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा आपको हंड्रेड रुपीज़ का बोनस मिलेगा ग्रो की तरफ से, जिससे आप शेयर भी बाय कर सकते हैं, चाहे तो उसे अपने बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे मैंने एंजल वन का भी लिंक दे दिया है, उसमें और भी अच्छे ऑफर्स चल रहे हैं इस वक्त। अगर आप उसके अकाउंट ओपन कर लेते हैं तो आपको मिलेगा एक scratch card, और इसे स्क्रैच करके आप रुपीज़ अप टू फाइव थाउजेंड तक जीत सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। मैं आपको सबसे पहले इस कंपनी का फंडामेंटल एक नज़र दिखा देता हूं आपको। तो मैं आपको लेके आ चुका हूं स्क्रीनर डॉट इन पे, ठीक है। इस कंपनी का टोटल मार्केट कैप आप यहाँ पे देख सकते हो 106 करोड़ का है। करंट शेयर प्राइस 52 रुपीज़ पे आ चुका है। अगर आप हाईएस्ट देखेंगे तो कुछ दिन पहले 61 रुपीज़ क्रॉस कर चुका था। लोएस्ट प्राइस देखा जाए तो इस साल में इस कंपनी का लगभग डेढ़ रुपये के आसपास कंपनी का लोएस्ट प्राइस रहा। कंपनी का प्राइस अर्निंग रेशियो यहाँ पे हाइड करके रखा है, मैं आपको वीडियो के अंत में बताने वाला हूँ इस कंपनी का वैल्यूएशन, ठीक है। बाकी का चीज़ें देख लेते हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे कंपनी का बुक वैल्यू यहाँ पे साढ़े दस रुपये के आसपास चल रहा है। ये कंपनी आपको डिविडेंड नहीं देता है। इसका रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड मैंने हर वीडियोस में आपको बताया था, capital employed, return of capital employed बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें होता है। इसका नंबर्स एटलीस्ट कम से कम बारह तेरह परसेंट होना चाहिए, जबकि यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट फोर्टीन परसेंट माइनस पे चल रहा है, ठीक है। रिटर्न ऑन इक्विटी पे भी आपको ध्यान रखना था। यहाँ पे आप देख सकते हो ढाई परसेंट के आसपास नेगेटिव पे जा चुका है। यहाँ पे भी कम से कम ग्यारह बारह परसेंट के आसपास कंपनी प्लस में नंबर्स होना चाहिए। फेस वैल्यू आप देख सकते हो कंपनी का दस रुपये है इस वक्त इस कंपनी का। अभी थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके मैं आपको चीज़ें बता देता हूँ फिर से। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कंपनी का जो उधारी पे बिजनेस था उसमें काफ़ी इंप्रूवमेंट लाया है, तो ठीक ठाक है, कंपनी डेट फ्री है, ठीक है, डेट फ्री है, अच्छी बात है, लेकिन आपको बिल्कुल भी टूट नहीं पड़ना है। मैंने उससे पहले वीडियो में भी आपको बताया था। यहाँ पे आप देख सकते हो नेगेटिव पॉइंट्स में देख देख सकते हो आप यहाँ पे stock is trading at four point ninety seven times इस बुक वैल्यू। बुक वैल्यू का नंबर्स बढ़ चुका है, आपको ध्यान रखना था। कंपनी का सेल्स ग्रोथ बीस परसेंट के आसपास बीते पाँच सालों के मुकाबले में घट चुका है, ठीक है। तो अगर सेल ही नहीं होगा कंपनी को तो प्रॉफिट कहाँ से दिलाएगा? अगर प्रॉफिट ही नहीं दिला पाएगा तो दोस्तों रिटेल इन्वेस्टर क्या करेंगे, कैसे निवेश करेंगे इस कंपनी, ध्यान रखना था इसलिए चीज़ें। प्रोमोटर्स का होल्डिंग आप देख सकते हो यहाँ पे साढ़े सात परसेंट के आसपास है, और रिटर्न ऑन इक्विटी पे अगर देखेंगे तो यहाँ पे बीते तीन सालों के मुकाबले में एक परसेंट से ज़्यादा नेगेटिव रिटर्न दे चुका है।
तो थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके कंपनी का सेल देख लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो इस क्वार्टर में कंपनी का सेल हुआ है, एक्सपेंस रहा है बारह पॉइंट ट्वेल्व करोड़ का, मतलब बारह लाख का है, और यहाँ पे सेल हुआ है अट्ठाईस लाख का। तो कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट रहा सोलह लाख का। और थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे प्रॉफिट बिफोर टैक्स में कंपनी ट्वेंटी नाइन लाख पे रहा, नेट प्रॉफिट कंपनी का ट्वेंटी नाइन लैक्स हुआ है, ठीक है। तो सेम चीज़ आप देख सकते हो ईयर ऑन ईयर आप यहाँ पे देख सकते हो कंपनी का इस साल में पॉइंट सिक्सटी नाइन करोड़ कंपनी का एक्सपेंस है, पॉइंट सेवेंटी सिक्स करोड़ कंपनी का सेल है। यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट कितना बचता है कंपनी का आप देख सकते हो यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सेवन करोड़, ठीक है। प्रॉफिट बिफोर टैक्स में थोड़ा सा सॉरी थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके बता देता हूँ। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स में आप यहाँ पे देख सकते हो zero point zero seven crore company loss पे चल रहा है। ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखना था दोस्तों, पर आपने ध्यान नहीं रखा। आप यहाँ पे देख सकते हो कंपनी का जो लाइबिलिटीज़ है वो ठीक ठाक है, twenty two point forty three crore company का लाइबिलिटीज़ है। यहाँ पे एसेट भी twenty two sorry twenty two point forty three crore इसका एसेट है, ये ठीक ठाक था। लेकिन थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके देखेंगे अगर आप इस कंपनी का सॉरी कैश फ्लो, यहाँ पे कैश फ्लो देख सकते हैं दोस्तों 2020 में कंपनी का कैश फ्लो 0.01 करोड़ माइनस पे था, यहाँ पे 0.34 करोड़ कंपनी का कैश फ्लो माइनस पे चल रहा है। ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखना था। प्रोमोटर्स होल्डिंग मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ आप देख सकते हो साढ़े सात परसेंट के आसपास कंपनी का प्रोमोटर्स होल्डिंग है। यहाँ पे डोमेस्टिक इन्वेस्टर का ज़ीरो पॉइंट नाइनटीन परसेंट का होल्डिंग है और यहाँ पे आप देख सकते हो पब्लिक का नाइन्टी टू परसेंट से ज़्यादा है। तो सिर्फ अगर सात परसेंट के आसपास प्रोमोटर्स का होल्डिंग है तो आप क्यों निवेश कर रहे हैं इस कंपनी में? यही देखकर कि इसका शेयर प्राइस बढ़ रहा है, लगातार अपर सर्किट दे रहा है, लेकिन जब नीचे आने लगेगा, लोअर सर्किट देने लगेगा तो लगातार भी लोअर सर्किट भी देगा ना। तो अगर लोअर सर्किट में अगर आप सही समय पे एग्जिट नहीं हो पाए तो आपको तो डबल नुकसान, क्योंकि यहाँ पे वैल्यूएशन महंगा हो चुका है और यहाँ पे एडवर्टाइज में कैंपेन चला जा रहा है इस कंपनी को लेके। और जब एडवर्टाइजमेंट का असर ख़त्म हो जाएगा तो शेयर प्राइस फिर से नीचे आने लगेगा और नीचे आते टाइम पे दोस्तों आपका नुकसान होगा, क्योंकि आप अगर सेल नहीं कर सकते हैं, मान लीजिए अगर आप सेल नहीं कर सकते तो आपको नुकसान ही होगा। फिर जब तक कंपनी नीचे आके एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट नहीं लेता है, कंसोलिडेटेड जोन पे बिजनेस नहीं करता है, तब तक आप वहाँ पे एग्जिट नहीं हो सकते हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें ध्यान रखना दोस्तों। चलिए मैं आपको इस कंपनी का चार्ट पैटर्न फिर से एनालाइज करके दिखा देता हूँ। चार्ट पैटर्न में मैक्स टू मैक्स अगर रिटर्न देखेंगे 407 परसेंट का शानदार रिटर्न, लेकिन जो नया इन्वेस्टर इस कंपनी का तेज़ी देख के निवेश किया था उसको कितना ज़्यादा मुनाफा हुआ है आप यहाँ पे देख सकते हैं। मैं आपको वन ईयर का दिखा देता हूँ, ठीक है। एक साल में इस कंपनी ने तीन हज़ार एक सौ छप्पन परसेंट का शानदार रिटर्न दे चुका है। तो यहाँ पे जो निवेश किया था यहाँ तक भी, यहाँ तक भी वो तो यहाँ पे एग्जिट होके प्रॉफिट बना के निकल चुका है। और यहाँ पे जो महंगे वैल्यूएशन में एडवर्टाइज देख के, यूट्यूब में एडवर्टाइज देख के निवेश किया उसकी तो लग गई, ठीक है। तो अगर वो यहाँ से एग्जिट नहीं हो सकता है तो महंगे वैल्यूएशन में बाय करने के कारण डेफिनेटली उसका नुकसान होगा। फिर कंपनी को जब तक एक यहाँ पे इसके आसपास सपोर्ट नहीं मिलेगा, जैसे ही सपोर्ट मिलेगा फिर कंसोलिडेटेड जोन पे बिजनेस करेगा तभी वहाँ पे वो एग्जिट हो सकता है, उससे पहले नहीं।
दोस्तों इस कंपनी का चांसेस है इस कंपनी को एएसएम लिस्ट में भी डाल सकता है बहुत जल्द, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप ध्यान रखिए और अगर हो सके पॉसिबल हो तो आप इस कंपनी से एग्जिट हो जाइए। इस वक्त ये कंपनी लोअर सर्किट पे आना शुरू हो चुका है, आने वाले दिनों में और भी ज़्यादा लोअर सर्किट दे सकता है। मैक्स सिक्स मंथ के चार्ट पैटर्न के मुताबिक 2000% का शानदार रिटर्न दे चुका है ये शेयर, ठीक है। आप किसी कंपनी को गाली नहीं दे सकते क्योंकि ये जितना रिटर्न देना था बहुत ही शानदार रिटर्न दे चुका है। टाटा बिरला अंबानी से भी ज़्यादा रिटर्न दिया है, तो और क्या चाहिए। अगर आप सही समय पे एग्जिट नहीं हो सकते तो ये कंपनी का तो गलती बिल्कुल भी नहीं है। और यूट्यूब में एडवर्टाइज़ देख रहे हैं, यूट्यूब में एडवर्टाइज़ चलाया जा रहा है, अगर आप उस एडवर्टाइज़ को देख के आप यहाँ पे फंस जाएंगे तो ये कंपनी का ही गलती नहीं है, आपका गलती है। तो आपको ध्यान रखिए, ध्यान रखना चाहिए क्योंकि अगर कोई स्मार्ट इन्वेस्टर यहाँ पे बहुत ज़्यादा पैसा निवेश करके वो कंपनी को एडवर्टाइज़ करके अगर इसका शेयर प्राइस बढ़ा रहा है और यहाँ पे एग्जिट हो जाता है तो ये किसी कंपनी का गलती नहीं है, ये आपको भी ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। इसमें भी आजकल ऐसा भी स्कैम शुरू हो चुका है यूट्यूब में, तो आपको ध्यान रखना है। पंप एंड डंप वाला सिस्टम बहुत ज़्यादा चालू हो चुका है यूट्यूब में, सॉरी स्टॉक मार्केट में, ठीक है। खासकर पेनी स्टॉक्स को लेके आजकल ये सारी चीज़ें चल रही है। 114 करोड़ का रिटर्न बचा है यहाँ पे मैक्स वन मंथ के मुताबिक। इस हफ्ते में कंपनी साइडवेज चल रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो zero point forty seven percent negative return जितना तेज़ी से गया था upper circuit every day five percent उतना ही तेज़ी से नीचे आना शुरू हो चुका है। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें ध्यान रखिए। वीडियो को यहीं वाइंड अप करते हैं। हमारी जानकारी आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक करना, अपने दोस्तों को शेयर करना और प्लीज़ हमारी वीडियोस को आप एजुकेशन के पर्पज़ से देखना, ठीक है। ये कोई बाय और सेल का बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं है, हम सिर्फ आपको अपनी पॉइंट ऑफ व्यू रखते हैं, अपनी जानकारी देते हैं, ठीक है। और अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डिमांड अकाउंट नहीं है तो वीडियो के नीचे लिंक को ज़रूर चेक कर लेना दोस्तों, वहाँ पे अच्छे अच्छे ऑफर्स चल रहे हैं इस वक्त, आप वहाँ पे बहुत सारा पैसा जीत सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में एक और ऐसे ही जानकारी के साथ। हमारी वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।